Hello guys, welcome to my YouTube channel travel guide. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Chardham Yatra के बारे में एक इम्पोर्टेंट अपडेट्स। महाशिवरात्रि के पावन अवसर पर उत्तराखंड के चारधाम मंदिरों के कपट खुलने की डेट्स गवर्नमेंट ने अनाउंस की है। उत्तराखंड टूरिज्म डेवलपमेंट बोर्ड ने यह ऐलान किया है कि Gangotri और Yamunotri के कपट अक्षय तृतीया के दिन यानी 22 अप्रैल 2023 को, पवित्र धाम Kedarnath के कपट 25 अप्रैल और Badrinath धाम के कपट 27 अप्रैल 2023 को खुलने वाले हैं। तो दोस्तों, अब आप अपनी यात्रा की प्लानिंग कर सकते हैं। यात्रा की प्लानिंग के लिए हमारा Kedarnath Badrinath दो धाम एक साथ ये detail video ज़रूर देखें। दोस्तों, यात्रा के लिए ऑनलाइन Registration करना कंपलसरी है। यात्रियों की सुविधा के लिए इस साल प्रशासन ने दो नए ऑप्शंस भी दिए हैं। इस साल यात्री चार प्रकार से ऑनलाइन Registration कर सकते हैं। पहला, registration and tourist care dot U K dot G O V in इस वेबसाइट से कर सकते हैं। दूसरा, whatsapp से ऑनलाइन Registration कर सकते हैं। इसलिए आपको eight three nine four eight three three eight double three इस नंबर पर आपको यात्रा टाइप करना है और बाद में बाकी के डिटेल इन्फॉर्मेशन भरनी है। तीसरा विकल्प है टोल फ्री नंबर से आप Registration कर सकते हैं। इसलिए zero one three five one three six four ये नंबर पे आपको Registration करना है। और चौथा विकल्प है टूरिस्ट केयर उत्तराखंड ये ऐप डाउनलोड करके भी आप ऑनलाइन Registration कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप आपका व्हीकल लेके ये यात्रा करने वाले हैं तो उसका भी Registration green card dot U K dot G O V इस वेबसाइट पे कर सकते हैं। Registration की ये प्रक्रिया 21 फरवरी 2023 से शुरू होने वाली है। तो दोस्तों, ट्रिप की प्लानिंग के लिए हमारा Kedarnath Badrinath दो धाम एक साथ ये वीडियो ज़रूर देखें। इस वीडियो में आपको सभी जानकारी मिल जाएगी और ट्रिप के लिए कितने दिन लग सकते हैं, कितना खर्चा आ सकता है, ये सभी डिटेल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में है। ऑनलाइन Registration कैसे करना है ये जानने के लिए हमारा Kedarnath Badrinath ऑनलाइन Registration ये वीडियो ज़रूर देखें। दोस्तों, Kedarnath Badrinath Gangotri Yamunotri के लिए ठहरने की व्यवस्था बहुत इम्पोर्टेंट है। आपको जी एम वी एन की रूम बुक करनी है तो room booking for Kedarnath Badrinath Hemkund Sahib ये वीडियो ज़रूर देखें। ये सभी वीडियोज़ की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है।
तो दोस्तों, ऐसे ही अपडेट्स और नई जानकारी के लिए देखते रहिए TRAVEL GUIDE और आपकी यात्रा मंगलमय हो। जय भोलेनाथ, जय Badrinath.